इडी समन पर क्यों नहीं कया दिल ही CM केजरिवाल देखे CM केजरिवाल ने पहली बार बताया पूरा सच नमस्कार शराब घोटाला पिछले दो साल से ये शब्द आपने कई बार सुना होगा दो साल से BJP की सारी एजेंसीज कई रेड मार चुकी हैं लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेर फेर कहीं नहीं मिला कहीं से एक भी पैसा नहीं मिला अगर भरष्टाचार वाकई हुआ है तो इतने करोडों रुपए गए कहां क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया सच्चाई ये है कि किसी तरह का कोई भृष्टाचार हुआ ही नहीं अगर होता तो पैसा भी मिलता ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है किसी के भी खिलाफ कोई सबूत नहीं है कुछ साबित नहीं हो रहा खुले आम गुंडागर्दी चल रही है किसों को भी पकड़ के जेल में डाल लो अब बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है मेरी सबसे बड़ी संपत्ती मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी इमानदारी है जूटे आरोप लगाके फरजी समन भेज़के ये मुझे बड़नाम करना चाहते है मेरी इमानदारी पर चोट करना चाहते है इन्होंने मुझे समन भेज़े है मेरे वकीलोंने मुझे बताया कि ये समन गैर कानूनी है क्यों गैर कानूनी है ये मैंने इनको विस्तार से लिखके भेजाया मैंने बताया है कि उनके समन कैसे गैर कानोनी है लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नूटिस गैर कानोनी है क्या मुझे एक गैर कानोनी समण का पालन करना चाहिए अगर कानोनी रूप से सही समण आएगा तो मैं पूरा सही उप करूँगा बिजेपी का मकसद जाच करना तो ही नहीं है इनका मकसद तो लोगसeurब चुनाव में मुझे प्रिचार करने से रोकना आ है छूअ ठीक लोगसरब चुनाव के पहले इनके मुझे समन भेजा है क्यों इस जांच को चलते दो साल हो गए, अभी ठीक लोग सब चुनाव के पहले मुझे क्यों बुलाया जा रहा है, पहले क्यों नहीं बुलाया, CBI ने मिरको आठ महीने पहले बुलाया था, मैं CBI में गया था, उनके सारे जवाब भी दिये थे, लेकिन अब ये लोग ठीक लोग सब चुनाव के दो महीने पहले मुझे बुला रहे हैं, तो BJP का मकसद कोई पूछताच करना थोड़ी है, इनका मकसद है पूछताच के बहान के एज़रीवाल को बुला लो और उसे गिरिफतार कर लो, ताकि मैं लोग सब चुनाव में प्रचार ना करपूँ, आज BJP भरष्चाचारियों को नहीं पकड़ रही, बलकि खुले आम ED और CBI का इस्तिमाल करके, दूसरी पार्टियों के निताओं को तोड़के BJP में शाम मामिल हुए, उनके सारे पुराने मामले बंद कर दिये गए या ठंडे बस्ते में डाल दिये गए, तो जो इनकी पार्टी जॉइन कर लेता है, उसके सारे मामले रफद अफ़गर दिये जाते हैं, जो इनकी पार्टी में नहीं जाता, वो जेल जाता है, आज मनीज सिसोधि इसे निय話 संजेंसिंग और विजनाय इसलिए जेल में नहीं है क्यूं ने ब्रिश्टाचार किया है वह इसलिए जेल में है क्योंकि उन्होंने बीजेपी चाहिन में शामिलाने से इंकार कर दिया है आज हम BJP का मुकाबला क्यों कर पा रहे हैं क्योंकि हमने कोई ब्रष्टाचार नहीं किया अगर हमने जर्रा सा भी गलत काम किया होता तो दूसरे ब्रष्टाचारी नेताओं कि तरह आज भी हम bjp में शामिल हो चुके तो होते आज दख इस तरह देश के इमानदार नेताओं को जेल में डालके और भ्रष्टाचारियों को अपनी पार्टी में शामिल करवाके ऐसे तो देश आगे नहीं वड़ सकता यह क्या चल रहा है यह जो कुछ भी चल रहा है बहुत खतरनाक है यह हमारे जंतंतर के लिए बहुत गलत है इसे रोकना होगा मैं हमेशा देश के लिए लड़ाऊं मेरा तन, मन, धन देश के लिए है मेरी एक-एक सांस देश के लिए है मेरी खून की एक-एक बूंद देश के लिए है मेरे शरीर का एक-एक कत्रा देश के लिए समर्पित है हमें मिलके देश को बचाना है मैं पूरी जी जान से इनके खिलाफ लड़ रहा हूँ आपका साथ चाहिए